कहते हैं कि शक की दवा किसी के पास नहीं होती, इवन हकीम लुकमान के पास भी शक की कोई दवा नहीं है। लेकिन ज़िंदगी में कई ऐसे पल होते हैं, कई ऐसे रिश्ते होते हैं और वहाँ शक अगर पैदा हो जाए तो उसके रेपरकशन जो हैं, उसके नतीजे जो हैं, बड़े भयानक होते हैं। दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सभी का खैर मकदम करती हूँ। और क्राइम की ये रियल स्टोरी उसी शख्स से जुड़ी हुई है जिसमें ना सिर्फ एक होनहार फुटबॉलर की जान चली जाती है, बल्कि एक उभरते हुए फुटबॉलर को जेल के सलाखों के पीछे भी जाना पड़ता है। जान लेने वाला इतना शातिर है कि वो परिजनों के साथ पुलिस के पास भी जाता है और तहकीकात में बराबर उनका साथ देने का नाटक भी करता है। लेकिन एक टैटू ने इस पूरी कहानी की परतें खोल के रख दी। ये कहानी यू पी के prayagraj की है, जिसे पहले हम इलाहाबाद के नाम से जाना करते थे। यहाँ के रेलवे स्टेशन के पास ही एक इलाका है, कैंट का इलाका, जिसे अंग्रेज़ों ने सेना के लिए बनाया था। अमूमन जहाँ पर अंग्रेज़ रहते हैं वो अपना एक कैंटोनमेंट डेवलप करते थे और वहाँ पर अपने खेलने के सारे साजो सामान भी रखते हैं। वहीं पर उनका एक पोलो ग्राउंड भी होता है और इसी तरीके से इलाहाबाद में भी एक पोलो ग्राउंड है कैंट के इलाके में। यहाँ एक सूखा हुआ कुआं है, लेकिन बीस फरवरी को इस कुएं से अचानक बदबू आती है और जैसे ही इसकी सूचना संबंधित थाने को मिलती है, वहाँ की पुलिस मौके पर पहुँचती है और इसके बाद कुएं में से एक बोरी निकलती है जिसको अच्छे से सिला हुआ होता है, उसी में से बदबू आ रही होती है। अब जब बोरी को खोल के देखते हैं तो उसमें एक लड़की की बॉडी मिलती है। ये बोरी खोलने के बाद ही पता चलता है कि उसके अंदर एक लड़की है और ये किसी को पता नहीं चलता कि इसकी जान क्यों ली गई है। लेकिन बॉडी पर पुलिस को एक बड़ा सुराग मिल जाता है। जिस लड़की की बॉडी मिलती है उसके हाथ के ऊपर एक टैटू बना हुआ था। टैटू में लिखा होता है रवि। अब पुलिस के सामने ये सवाल था कि रवि को कैसे खोजा जाए, कुछ पता नहीं चलता। इसके बाद जैसा कि अमूमन पुलिस करती है, पुलिस ने विज्ञापन दिया उस डेड बॉडी के बारे में और उसके बाद उनके पास एक शख्स आता है, राजेंद्र प्रसाद धुरिया नाम का, जो ये कहता है कि उनकी बेटी बाईस साल की है और उसी का ये डेड बॉडी है, उनकी बेटी है और उसके हाथ पे ये टैटू गुदा हुआ था।
उसका नाम shalini dhuriya है। पिता ने यह भी बताया कि उनकी बेटी बहुत अच्छी फुटबॉलर है, फुटबॉल की बहुत अच्छी प्लेयर रही है और प्लेयर होने के नाते ही उसको एक बहुत अच्छी सी जॉब मिलती है। अभी हाल ही में वो दिल्ली पोस्टेड हुई है और डेली उनसे फ़ोन पे बात भी हो रही होती है। चौदह तारीख के बाद उनकी अपने माता पिता से कोई बात नहीं होती और उसके बाद जब बात नहीं होती है तो वो उसके गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखवाते हैं। और ये सारी बातें जब आ, पुलिस को पता चलती हैं तो और भी कई डिटेल्स पुलिस पूछती है और उनसे ये पूछती है कि ये जो टैटू बना हुआ है लड़की के हाथ पे, ये किसका है। उसके पिता बताते हैं कि उसकी एक लड़के से दोस्ती है, उसका नाम रवि है, उसी का नाम उसने अपने हाथ पे लिखवाया हुआ था एक टैटू के तौर पे। अब पुलिस उसका पूरा फेसबुक अकाउंट देखती है, उसमें बहुत सारे रवि होते हैं। पुलिस समझ नहीं पाती कि ये कौन सा रवि हो सकता है। फिर वो शालिनी के पिता को उसके पास जाते हैं, उनसे पूछते हैं कि ये जो रवि है जिसके साथ उसकी दोस्ती थी उसके बारे में वो थोड़ा बहुत बताएं। और इसी दौरान पुलिस उसकी कॉल डिटेल भी चेक करती है। कॉल डिटेल में काफ़ी सारी चीज़ें सामने आती हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि पुलिस बहुत देर तक तो फेसबुक पे ही लगी रहती है कि कौन कौन से रवि जो हैं आ, उसकी फेसबुक पे हैं। इसके बाद उसके पिता ने बताया कि शालिनी की एक लड़के रवि से बातचीत होती थी, दोनों बड़े अच्छे दोस्त हैं और रवि उसको काफ़ी पसंद भी करता था, उसके साथ खेलता था। पिछले चार साल से उनकी दोस्ती चल रही थी, यानी कि जब शालिनी अट्ठारह साल की थी तब से उसकी दोस्ती रवि के साथ थी। और चूँकि शालिनी के पिता एक ई रिक्शा चालक हैं तो इस नाते वो शालिनी की काफ़ी मदद भी करता था फाइनेंशियली। ये सब बातें घर वालों को पता होती हैं। फिर रवि से पूछताछ होती है, क्योंकि रवि कहीं गया नहीं होता, रवि उसके पिता के साथ ही होता है, तहकीकात में काफ़ी मदद कर रहा होता है। पुलिस ने पूछा कि वो कहाँ था चौदह पंद्रह तारीख को, तो वो बताता है कि उसके दोस्त के पिता की मौत हो गई थी, वो वहाँ गया हुआ था। पुलिस इसको चेक करती है तो उसकी बात सही थी, वो अपने दोस्त के पिता के डेथ पे गया हुआ था, ये बात सही निकलती है, लेकिन पुलिस के हाथ कुछ लगता नहीं है। इसके बाद पुलिस शालिनी के कॉल डिटेल्स जो है वो निकालती है। इसमें पता चलता है कि चौदह फरवरी को रवि और शालिनी की कई बार बात होती है और सबसे बड़ी बात ये थी कि उनकी लोकेशन भी एक साथ थी। और ये जो रवि है, इसका पूरा नाम रवि कुमार ठाकुर है। उसके कमरे में जाकर के पुलिस तलाशी लेती है कमरे की और वहाँ पर उसको शालिनी के कुछ सामान भी मिलते हैं। इसके बाद जब रवि ने घटना की परतें खोली तो वो काफ़ी हैरान करने वाली थी। दरअसल रवि कुमार ठाकुर ने एक छोटे से शक की वजह से अपनी चार साल की दोस्ती को कुछ ही पल में ख़त्म कर दिया। वो पल थे तेरह फरवरी की रात के। शालिनी को उसने दिल्ली से बुलाया था, वेलेंटाइन डे आ रहा था, यही कह करके उसने बुलाया। लेकिन लेकिन होता यह है कि चौदह फरवरी से एक दिन पहले ही जब शालिनी को आना होता है तो उसकी ट्रेन मिस हो जाती है। वो अगले दिन आती है, यानी कि तेरह तारीख को वो आना चाहती थी, उस दिन उसकी ट्रेन मिस हो जाती है और वो चौदह फरवरी की शाम को सात बजे prayagraj स्टेशन पे पहुंचती है। उसे रिसीव करने के लिए रवि खुद स्टेशन पे आया हुआ था और उसने शालिनी को कहा कि वो अभी अपने घर में ना बताए क्योंकि वो कुछ समय अपने साथ एक साथ स्पेंड करेंगे। prayagraj रेलवे स्टेशन से दोनों एक साथ रवि के घर जाते हैं। रवि पास में ही रेलवे कॉलोनी में रहता है और वहीं पर काफ़ी एक दूसरे से बातचीत करते हैं, आगे का प्रोग्राम बनाते हैं और रवि शालिनी को फ्रेश होने के लिए वॉशरूम भेज देता है। जब शालिनी वॉशरूम जाती है उसके बाद रवि के दिमाग में जो शक का कीड़ा था उसको वो एग्जीक्यूट करता है, उसका मोबाइल फ़ोन चेक करता है। शालिनी के मोबाइल में उसे कुछ ऐसे वीडियो मिलते हैं, कुछ ऐसे फोटोग्राफ उसने देखे जिससे रवि का दिमाग जो है ख़राब हो जाता है, वो बौखला जाता है, क्योंकि उस फोटो में शालिनी दूसरे लड़के के साथ उसको दिखाई देती है और रवि का शक यकीन में बदल गया और वो अपने गुस्से को काबू नहीं पा सका।
एक बात मैं आपको बता दूं कि अक्सर रवि उसको जब बात करता था रात में तो उसे शालिनी का फ़ोन काफ़ी बिजी मिलता था। जब वो शालिनी से सवाल करता तो वो उसे किस तरीके से टाल देती, लेकिन उसके मन में ये शक बैठा हुआ था जो आज ये वीडियो देख करके और फोटोग्राफ्स देख करके किसी दूसरे लड़के के साथ शालिनी के, वो शक पक्का हो जाता है। और वैलेंटाइन के दिन दोनों की प्रेम कहानी का अंत हो जाता है, क्योंकि वहीं उसी पल उसने शालिनी का गला दबाकर उसे जान से मार दिया। हत्या के बाद रवि ने एक बोरी निकाली और उसी में शालिनी की बॉडी को डाल दिया और उसके बाद मजबूती से उस बोरी को सिल दिया। अब सवाल था कि इस बोरी को कहाँ डिस्पोज ऑफ किया जाए। तो रात में आधी रात जब होती है तो वो अपनी बाइक पर पीछे बांध करके उसको चल पड़ता है कैंट के पोलो ग्राउंड में। उसे मालूम था कि वहाँ एक कुआं है, कुएं के अंदर वो बोरी को फेंक देता है। वो ये भी जानता था कि ये आर्मी का इलाका है, इधर कम लोग आते जाते हैं, इसीलिए उसने आ, बॉडी को वहाँ फेंक दिया उस कुएं में। और अगले ही दिन अपने दोस्त के पिता की मौत में भी शामिल हो गया ताकि किसी को कोई शक ना हो। और उस दिन के बाद से वो हर दिन अखबार चेक कर रहा था कि कहीं कोई खबर आए शालिनी के बारे में, या पुलिस उसके बारे में कोई तहकीकात कर रही है, या शालिनी के पिता यानी कि शालिनी के परिवार से कोई सवाल उठ रहा है उसकी गुमशुदगी को लेकर के, तो वो इस पर पूरी नज़र रखा हुआ था। जब दो दिनों तक उसकी कोई खबर नहीं आती तो शालिनी के पिता ने उससे यानी कि रवि से संपर्क किया। इसके बाद कोई शक ना हो रवि पे, रवि शालिनी के पिता के पास जाता है और बाकायदा शालिनी के पिता के साथ वो पुलिस थाने भी जाता है। अब पुलिस खोजबीन कर रही होती है, अगर शालिनी का शव नहीं मिला तो उसकी पोल नहीं खुल पाएगी, लेकिन शव मिलने के बाद पुलिस उस तक पहुंची गई। फिर तेईस फरवरी दो हज़ार बाईस को रवि को पुलिस अरेस्ट कर लेती है और इस तरीके से एक उभरता हुआ जो फुटबॉल प्लेयर था वो सलाखों के पीछे पहुंच जाता है। और वहीं एक होनहार प्लेयर जिसे अपने खेल के दम पर ही नौकरी मिली थी, वो अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठती है।
दोस्तों, मन में आपके कई सवाल आ रहे होंगे कि रवि को शालिनी के फ़ोन से कैसी वीडियो मिली, क्या शालिनी किसी और के साथ इन्वॉल्व थी, क्या रवि को शालिनी के साथ ऐसा करना चाहिए था या शालिनी को रवि को धोखा देना चाहिए था। ये सभी सवाल उलझे हुए हैं, लेकिन सवाल का जवाब समझ में आता है तो एक कि रवि और शालिनी चार साल से रिलेशनशिप में थे। It means Shalini की उम्र उस समय अट्ठारह साल की रही होगी। ये उम्र जो होती है लड़कियों की काफ़ी नासमझी की उम्र होती है, यानी कि जिसे रवि प्यार समझता रहा वो हो सकता है कि उसकी नासमझी हो, और अब शालिनी को कोई और पसंद आ गया होगा, क्योंकि अब शालिनी की सोच मैच्योर हो चुकी थी, वो जॉब कर रही थी, अब वो खेलती नहीं थी, खेल के दम पे उसे नौकरी मिल चुकी थी। ये सवाल दोस्तों ख़त्म नहीं होते हैं शालिनी के साथ, बल्कि ये शुरू होते हैं कई औरों के लिए। आप क्या कहते हैं? आप मुझे अपनी राय मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और हाँ, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे आप लाइक कीजिए, शेयर भी कर सकते हैं, ताकि लोगों को ये पता चले कि किस तरीके से कच्ची उम्र की जो दोस्ती होती है, कई बार जब समझ आती है, जब मैच्योरिटी आती है बच्चों में, तो वो किस तरीके के अंत लेती हैं कहानियाँ इस तरीके की। फिलहाल इतना ही, फिर मिलती हूँ मैं आपसे किसी और कहानी के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद।